नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक्जाम पाथफाइंडर पे और आज हम डिसकस करेंगे युनिवरसिटी कॉलेज आफ मेडिकल साइंस के सीनियर डिमोंस्ट्रेटर्स और सीनियर रेसिडेंस पोस्ट के वाया डिरेक्टर रेक्रूर्डमन के बारे में तो जैसा कि आप जानते हैं बत का नाम है सीनियर डिमोंस्ट्रेटर्स या सीनियर रेसिडेंस तो इन बदों के लिए जो आपको एसेंशल क्वालिफिकेशन चाहें होगी वो है पोस्ट्रेट डिकरी या फिर कोई भी डिपलोमा एज लिमिट आपके रहेगी 18-40 तक और स्टार्टिंग डेट अप्लिकेशन आप करेगा 10-12-2021 से लेकर के 7-1-20-22 तक आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके अपना अप्लिकेशन डाउन्लोड करके इससे पर अप्लोड कर सकते हैं और अगर आपको eligibility criteria, fee, pattern and extra place of posting इन सब के बारे में और भी अधिक जान करी चाहे हो तो आप इन attachments को डाउन्लोड कर सकते हैं जो कि आपको हमारे platform alert.pathfinder.com पे भी मिल जाएंगे ऑफिशिल notification की बात करें तो वो कुछ इस तरह के हैं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं last date of receipt of application जो दिया गए हो है 7-1-2022 तो आप इससे ध्यान में रखे और अगर आपको और भी सादा details चाहिए हो तो आप इनके website पर भी जा सकते है university की वो है www.du.ec.in और आपको अकर college की website पर जाना है तो आप इस वाले address पर जा सकते है www.ucms.ac.in और यहां पर important note पर आप देख सकते हैं आपको दिया गए है कि आपको each and everything detail जो चाहिए होगी qualification की general instruction की वो साड़ी आप उपलप्त कराएगा है आप इससे देख सकते हैं और यहां पर डिपार्टमेंट वाइस आपको इस reserve seats पर मिल जाएगी टूटल वेकिंसी जो है तोस्तों कुल मिला कि है 31 यहां पर जो कालिफिकेशन पर skills age है वो सब भी अच्छे से relaxation भी है SCSD, OBC, PW, BD, and Government Servants as per government of India के norms पर तो और सबसे important note जो आपको दिया गया है वो यहां पर आपको उथर कर सकते हैं डिटेल में application भढ़ने से पहले और यह सारी चुटकुमेंट्स है यह आपको at the time of interview ध्यान से रखनी है इस वाज भी आप अच्छे से डिटेल में पर सकत है अगर आपको और भी कोई अथिक जानकारी चाहिए इविंट के लिए तो आप हमारे forum पर विजिट कर सकते हैं जो की है community.exampathfinder.com इसकी link आपको हमारे description box पे मिल जाएंगी दोस्तों तो आप यहां पर जाते ही आप कुछ इस तरह का page दिखेगा और फिर आप जब स्क्रॉ तो यहां पर दोस्तों आप जाके अगर आपको कोई भी queries हो, doubts हो या फिर कोई भी question हो इस event को related आप यहां पर discuss कर सकते हैं तो मैं आशा करती हूँ यह video आपके लिए बहुत helpful रही होगी और अगर आपको यह पसंद आए हो तो आप like and subscribe जरूर कीजिएगा दोस्तों